सब्सक्राइब कीजिए अश्मास किचिन को और बैल आइकन को दबाएए सबसे पहले लेटिस्ट वीडियोस देखने के लिए अस्सिलाभू अलेकुम नाजरीम अस्मास किचिन में आपका स्वाज़ात है आज मैं आपको ब्रेट पीज़ा बनाना बता हुँआ ब्रेट पीज़ा बनाने के लिए हमें बहुत ही कम इंगरीडिंग की जरूरत होती है घर में जो अवेलेबिल होती है जब जिया ब्रेट पीजा बनाने के लिए हम लेंगे 100 ग्राम मौजोरिला चीज, पीजा सॉस लेंगे हम, औरिगेनल लेंगे, ब्रेट लेंगे, पिसी हुई, काली मिर्चि लेंगे, एक प्याज इसे हमने बारिक काट लिया है, एक सिमला मिज, इसे भी अपने बारिक काट लिया है, एक टमाटर इसे भी बारिक काट लिया है, और नमक लेंगे थोड़ा सा सौँध की अनुसार, एक खाली बाउल में, पहले हम ये सारी सबजी या मिक्स कर लेंगे, मैंने यहाँ अपनी पसंद की सबजी लेंगे, आप चा प्यास डाल लेंगे और थोड़ा सा हम और गिनों डाल लेंगे और नमक भी हम इसमें थोड़ा सा ही डालेंगे और जरा सी हम यह पीसीवी काली मिस्ट डाल लेंगे और इन सारी चीजों को मच्छी तरह मिक्स कर लेंगे तो यह सारी सबजी हमने मिक्स कर ली है अब इसे हम एक तरफ रखेंगे और यह जो हमने ब्रेट ली थी यह लेंगे यह हम खाली प्लेट लगाएंगे यह पीजा सॉस हम एक ब्रेड लेंगे और इस पे हम यह पीजा सॉस लगाएंगे अब इस पे हम एक थोड़ी सी चीज डालेंगे अब इस पे सबजी रखेंगे अब इस लगाएंगे अब इस लगाएंगे इस लगाएंगे इस पे इसमें हम थोड़ी सी यह पीसी होई काली मेज डाल दाएंगे आप चाहें तो इसमें चलीफे लेस होई डाल सकते हैं और इस तरह हम यह सारे ब्रेडों को तयार कर लेंगे तो यहां मैंने यह चारो ब्रेड के पीजा तयार कर लिये हैं अब हमने एक कैस पे तवा गरम कर लिया है और इस तबे पे हम थोड़ा सा तेल लगाएंगे आप चाहें तो बटर भी लगा सकते हैं इसे सिर्फ हम हलका सा चिकना करेंगे तबे को पहले हमने अब गरम कर लिया था आप हमने बिल्कुल मद्दा कर दिया और यह हलका गरम है अब एक इक ब्रेड को हम इसे इस तरह रखते जाएंगे गेस को हमने मद्दा रखा है और इसे हम ढाक के 5-7 मिट पपने देंगे इसे हम एक धखकन से ढाक देंगे तो पांच में ढाक के पकाने के बाद में अब हम गैस बंद कर देंगे यह देखिए यह पीजा अपना रेटी हो गया है अब इसे हम एक प्लेट में निकाल दे आएंगे तो बहुत ही मज़े का यह प्रेट पीजा बना है आप इसे जरूर बनाएं अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई होते से लाइक करें शेर करें और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें अल्ला हाफिज